ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। कोरोना ने दुनिया को हिला कर रख दिया। हर रोज़ हर लम्हा मौतों में इजाफा होता ही जा रहा है। तकरीबन दुनिया लॉकडाउन है, पूरी तरह बाजार ठप है, लोग घरों में बंद है। प्रधानमंत्री ने कहा कि आप अपने घरों के सामने लक्ष्मण रेखा को खींचे, पर शायद प्रधानमंत्री को इसका ख्याल नहीं रहा होगा। देश के तीस करोड़ से ज़्यादा की आबादी बिना छत के रहती है। जब घर ही नहीं तो लक्ष्मण रेखा कहाँ से खींचे? मजदूरों को इनके घरों को जाने पर मजबूर किया जा रहा है। हुकूमत की जानिब से जहाँ है वहाँ रहे का ऐलान के बाद इन गरीब मजदूरों को गाँव से निकाला जा रहा है। बेलगाम शहर से भी कई लोग बेंगलुरु की तरफ तो कोल्हापुर से बेंगलुरु की तरफ बेंगलुरु की तरफ भी पैदल जाने वालों के काफिले आप हाईवे पर देख सकते हैं। गोवा से बीजापुर जाने वाले जब भूखे प्यासे बेलगाम शहर पहुंचे तो इनमें कोई ताकत नहीं थी। इन पर पुलिस जुल्म अलग से किया गया था, जिनसे जिनमें मासूम बच्चे भी हैं, बूढ़े भी हैं। इनका कहना है कि इन्होंने कहा कि गोवा पुलिस ने इन्हें बेरहमी से पीट कर गांव से बाहर खदेड़ दिया। आज भी बेलगाम के सत्रह अफराद गोवा के जजीरे में हैं और इनके पास खाने का कोई सामान नहीं है और हुकूमत से फरियाद कर रहे हैं कि हमें कर्नाटक वापस भेज दें। मालिक इन्हें जाने के लिए कह रहे हैं तो इसी तरह महाराष्ट्र से कर्नाटक में दाखिल होने वाले मजदूरों की तादाद भी बेहिसाब है। सवाल यही उठता है कि क्या यही असल भारत है? कोरोना से लड़ने की बात की जा रही है और अचानक नोटबंदी की तरह लॉकडाउन का फैसला लिया जाता है। दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार में तो सड़कों पर इंसानी समंदर देख सकते हैं। क्या आखिर प्रधानमंत्री को इसका बिल्कुल एहसास नहीं था? क्या यह हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन का फैसला बहुत बड़ी गलती नहीं है? रिपोर्ट के मुताबिक भारत में कम मरीज पाए जा रहे हैं, यह इसलिए भी कि हमारे यहाँ टेस्ट बहुत कम लोगों का हो रहा है। भारत में अब तक सिर्फ पंद्रह हजार लोगों का टेस्ट हुआ है। वहीं दूसरी ओर कोरिया जैसे छोटे मुल्कों में तीन लाख लोगों के टेस्ट किया गया। अगर भारत में कसीर तादाद में टेस्ट किए जाए तो यहाँ पर भी, भी बीस फीसद मरीजों में इजाफा हो सकता है, क्योंकि टेस्ट न करना यानी मालूमात का जाहिर न होना है। मान लिया जाए अगर हजारों की तादाद में मरीज पाए जाने लगे, हो सकता है जिस कदर घनी आबादी वाला हमारा देश है, मरीज पाए जाए तो क्या हमारे पास इन मरीजों के रखने के लिए अस्पताल है? सेल्फ क्वारंटाइन के लिए घरों में बंद रहने का फैसला लिया गया है। हर तरह के इजलास पर भी पाबंदी लगा दी है। फौज में भी अब कोरोना को लेकर एहतियात बरते जा रहे हैं। सवाल यह भी उठता है कि जो मजदूर लाखों की तादाद में सड़कों पर निकले हैं और सैकड़ों किलोमीटर का फासला तय कर अपने घर पहुंचेंगे, उनके लिए यह फैसला करना बेहद मुश्किल है कि क्या कोरोना से मरे या भूख से मरे। यह इसलिए भी कहना जरूरी है क्योंकि बाहरी मुल्कों में बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां मास्क बनाने में जुड़ी हैं। मतलब पहले कुछ और बनाते थे, अब उन्होंने उसे बंद कर मास्क और ग्लव्स बनाना शुरू किया। अफसोस के भारत में भी बड़ी बड़ी कंपनियां तो हैं जो केंद्र सरकार यानी मरकज़ी हुकूमत के आशीर्वाद यानी उन्हीं के सरपरस्ती से ही चलती रहती है। हाल ही में जो यस बैंक को तीस हज़ार करोड़ का चूना लगाया, वह अनिल अंबानी तो वज़ीर आज़म का ख़ास लोगों में शुमार है। इसी तरह से एस्सेल कंपनी के सुभाष चंद्र जो भाजपा के एमपी भी हैं और जी जी टीवी के मालिक हैं, इन्होंने आठ हज़ार करोड़ का चूना लगाया और इससे पहले भी हज़ारों करोड़ के घोटाले करने वाले नीरव मोदी, ललित मोदी, मेहुल चौकसी, अमित शाह के बेटे जय शाह और भी कई लोगों की फहरिस्त है। इनकी फैक्ट्रियों में भी बड़े पैमाने पर मास्क सैनिटाइजर बनाए जा सकते थे। वज़ीर आज़म ने एक लाख सत्तर हज़ार करोड़ का कोरोना पैकेज का तो ऐलान किया ताकि इस आलमी वबा से लड़ सके। अवाम का सवाल यह भी है कि जब हज़ारों करोड़ संसद खरीदने और हुकूमत गिराने बनाने के लिए खर्च किए जा सकते हैं तो ऐसे वक्त में वह लोग कहाँ जाते हैं। असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि संविधान के आर्टिकल 21 के मुताबिक कोविड 19 की टेस्ट मुफ्त होनी चाहिए, जबकि साढ़े चार हज़ार रुपये हर फर्द के लिए जा रहे हैं। अब चंदा भी इकट्ठा किया जा रहा है। उम्मीद भी यही की जा सकती है कि जो बड़े बड़े गफले मरकजी हुकूमत के ज़ेर मातहत हुए हैं, वही लोग बड़ी रकम भी मुल्क के इस मुश्किल दौर में अता करेंगे। फिल्मी सितारा अक्षय कुमार ने भी 25 करोड़ की इमदाद की थी। वाज़ेह यही वो अक्षय कुमार है जिसने प्रधानमंत्री से सवाल किया था कि क्या आप आम चूस कर खाते हैं या काट कर खाते हैं। वैसे भी अक्षय कुमार वज़ीर आज़म के चहीते कनाडा की शहरियत हासिल की है, पर सच्चे राष्ट्रभक्त भी है, लिहाजा चंदा इकट्ठा किया जा रहा है। आलमी वबा कोरोना वायरस से मुतासिर अमेरिका में मौतों का आंकड़ा बढ़ता भी जा रहा है। दूसरी तरफ यह भी बहस देखी जा रही है कि क्या कोरोना वाकई आलमी वबा है या डर खौफ का बाजार है। डॉक्टर विश्वजीत रॉय का कहना है कि यह एक आलमी ड्रामा है जिसकी कहानी चीन ने लिखी है। कुछ अरसे में इस तरह के वायरस के किरदार को बनाया जाता है। कहा यह भी जा रहा है कि अमेरिका इंतखाबात के वक्त ही ऐसे वायरस की आमद क्यों होती है। सोशल मीडिया पर यह भी मौजू ज़ेर बहस है कि सार्स 2004 में, एवियन 2008 में, स्वाइन फ्लू 2010 में, मर्स 2012 में, इबोला 2014 में, जीका 2016 में, इबोला 2018 में और अब कोरोना 2020 में। डॉक्टर विश्वजीत राय का यह भी कहना है कि पूरी दुनिया में चाइना सबसे बड़ा मेडिकल सप्लायर है। यह जो मौतों का आंकड़ा दिखाया जा रहा है यह कुछ ताज्जुब की बात नहीं है। आपको यह इसलिए अजीब लग रहा है क्योंकि इसे इस तरह पेश किया जा रहा है। अगर सच्चाई देखें तो लाखों लोग हर रोज मरते हैं। पूरी दुनिया में डर का बाजार चलाया जाता है। फिर इसकी वैक्सीन बनने की बात कही जाएगी और करोड़ों में इसकी दवा बेची जाएगी। विश्वजीत रॉय यह भी कहते हैं कि बदकिस्मती से भारत भी इसका हिस्सा बन चुका, पर अब दुनिया में कुछ लोग बोल रहे हैं और बोलने लगे। डब्ल्यू एच ओ ने इस बात को तो खारिज करते हुए इसे आलमी वबा कहा है। अब इसकी सच्चाई तो खुदा ही बेहतर जानता है, पर आप अपना ख्याल ज़रूर रखें, पर सफाई पर तवज्जो दें और अल्लाह की तरफ मुतवज्जो हो। जो भी हो, इतना तो सच है कि अल्लाह हमसे नाराज़ है, तभी तो मस्जिदों के दरवाजे बंद हो चुके हैं। इस्तिग़फ़ार ही हमें बचा सकता है। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।